Hello friends, IAS Hindi YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। देखिए 66 bpsc mains में जैसे GEOGRAPHY OPTIONAL का PAPER कंडक्ट करा लिया गया है आयोग की तरफ से, तो उसे हम एक बार आपको प्रश्नों को दिखाना चाहते हैं कि कैसे प्रश्न आए हैं इस बार एग्जाम में, जिससे कि जो आगे की तैयारी करना चाहते हैं bpsc mains में सिक्सटी सेवन्थ की, तो उन्हें एक अच्छी रणनीति बनाने के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि क्वेश्चन कैसे आए हैं उन्हें देखना। तो आइए देखते हैं। देखिए टोटल जो है छः क्वेश्चन आपको करने होते हैं और टोटल बारह क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं ऑप्शनल में, और छः क्वेश्चन करने होते हैं जैसा इंस्ट्रक्शन दिया गया था उसके अकॉर्डिंग। तो तीन क्वेश्चन सेट वन से करने होते हैं सेक्शन वन से, और तीन क्वेश्चन सेक्शन सेकंड से करने होते हैं। तो पहला क्वेश्चन आया है जो सब पार्ट में डिवाइडेड है। तो पहला क्वेश्चन है प्ले का ए पार्ट है, प्लेट विवर्तनिकी क्या है, प्लेट संचलन कैसे भूपटल में बदलाव लाता है। और इसका बी पार्ट है, शुष्क पर्यावरण के अपरदन और निक्षेपण भू आकृतियों का वर्णन करें। क्वेश्चन नंबर सेकंड की अगर हम बात करें, विभिन्न प्रकार के वाताग्र और उनसे संबंधित मौसम का विवरण दें। सेकंड पार्ट है इसका, जल चक्र क्या है, इस चक्र चक्र के विभिन्न अवयव मिलकर कैसे काम करते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर सेकंड था। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें अगर हम, विश्व की प्रमुख महासागरीय धाराएं कौन सी हैं, उत्तरी अटलांटिक प्रवाह और लेब्राडोर धारा का तटीय क्षेत्रों की जलवायु पर प्रभाव की तुलना और अंतर बताएं। इसका सेकंड पार्ट है, पारिस्थितिकी पारिस्थितिक संतुलन और असंतुलन से आप क्या समझते हैं, भूमंडलीय पारिस्थितिक पारिस्थितिक असंतुलन में योगदान देने वाले तत्वों का वर्णन करें। क्वेश्चन नंबर फोर है, भूगोल में विरोधाभास और द्वैतवाद से आप क्या समझते हैं। इसका सेकंड पार्ट है, व्यवहारवादी भूगोल की मुख्य विशेषताओं का वर्णन करें। क्वेश्चन नंबर फाइव है, विश्व में मानव नस्लों की विशेषताओं और उनके भौगोलिक वितरण का वर्णन करें। इसका सेकंड पार्ट है, विश्व में नगरीय फैलाव और वृद्धि से संबंधित कौन सी समस्याएं हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है का ए पार्ट है, संघवाद क्या है, भू सांस्कृतिक विविधताओं वाले देश में सफलतापूर्वक शासन के लिए इसकी आवश्यकता क्यों है। इसका सेकंड पार्ट है, विट्सली द्वारा विश्व को कृषि प्रदेशों में वर्गीकृत करने का आधार क्या है। सेकंड पार्ट का क्वेश्चन नंबर पहला मतलब सेवन का ए पार्ट है, भारत के मुख्य भू प्राकृतिक खंड कौन से हैं, हिमालय की विभिन्न श्रेणियों और धरातलीय कृतियों का वर्णन करें।
इसका बी पार्ट है, भारत में जनजातीय जनसंख्या के भौगोलिक वितरण का विवरण दें। क्वेश्चन नंबर एट है, भारतीय ग्रामीण अर्थव्यवस्था में पशुपालन का क्या महत्व है? इसका बी पार्ट है, भारत के वन आधारित मुख्य उद्योग तथा उनके भौगोलिक वितरण का वर्णन करें, विवरण दें। क्वेश्चन नंबर नाइन है, नाइन का ए पार्ट है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण की भारत में सड़क निर्माण और रखरखाव में क्या भूमिका है? इसका बी पार्ट है, पिछले तीन दशक में भारत के नगरों में गंदी बस्तियों का फैलाव क्यों हुआ है? ये नगरीय पर्यावरण को कैसे प्रभावित कर रहे हैं? क्वेश्चन नंबर टेन है, भारत में विकास स्तर में प्रादेशिक असमानता के मुख्य कारण क्या हैं? इसका बी पार्ट है, भारत चीन सीमा विवाद मुद्दे पर चर्चा करें। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, बिहार में कृषि भूमि उपयोग और फसल प्रणाली की मुख्य विशेषताएं क्या हैं? प्रदेश की कृषि समस्याओं का विश्लेषण करें। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है का ए पार्ट है, बिहार में औद्योगिक पिछड़ेपन के कारण और परिणाम पर प्रकाश डालें। और इसका बी पार्ट है, बिहार देश में सबसे कम शहरीकृत राज्यों में क्यों शामिल है? तो ये question paper 66 BPSC mains geography optional का था। उम्मीद है आपको पेपर का कैसा पैटर्न चल रहा है ये समझ में आया होगा। तो आपको आगे इसी के अकॉर्डिंग प्लानिंग करनी है। आपको अगर ये पीडीएफ चाहिए तो हमारे Telegram Link जो डिस्क्रिप्शन में दिया है आप उसे ज्वाइन करिए, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही अगर आपका कोई और ऑप्शनल है तो आप उसे भी उस ग्रुप में जाके ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you friends, keep watching, keep sharing.